हेलो फ्रेंड, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। दोस्तों, आज मैं अपना मेकअप करने वाली हूँ। काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी मेकअप करूँ मेकअप करूँ, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो आज मैं बैठ गई हूँ, मैंने सब कुछ छोड़ छाड़ के बस ये सोच लिया कि आज मैं मेकअप करूँगी। और मैं जैसे मेकअप करने जा रही हूँ, अपना स्टाइल है मेरा, जैसे मैं करती हूँ वैसे ही आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। तो दोस्तों देखिए, मैंने अभी कोई भी मेकअप नहीं लगाया है अपने चेहरे पर। फेस इतना ज़्यादा ऑयली है, गर्मी में पसीना बहुत आता है। तो सबसे पहले फेस को या फिर अपना फेस वॉश करना होता है, या फिर आप किसी भी कॉटन से जो ये वाइप्स होती हैं, कॉटन वाइप्स, इससे आप फेस को क्लीन कर लीजिए। इसके बाद में मेकअप करने से पहले सबसे ज़रूरी होता है टोनर लगाना। टोनर अगर आपके पास नहीं है तो आप गुलाब जल यूज कर सकती हैं। गुलाब जल हर किसी के पास होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी मेकअप लगाते हैं इससे पहले अगर टोनर नहीं लगाएंगे तो आपके चेहरे पर जो भी मेकअप का प्रोडक्ट लगाते हैं उसी की वजह से दाने निकल आते हैं और भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप टोनर पहले लगाइए। इसके बाद में सीरम मेरे पास द मोंगो का है, टोनर भी इसी कंपनी का है। तो मैंने जो है ऑफ़र के टाइम मंगाया था और बहुत ही ज़्यादा इसमें प्रोडक्ट रहता है, तो काफ़ी टाइम से मैं इसे यूज कर रही हूँ। जब ये अच्छे से सेट हो जाए इसके बाद में हम हमें लगाना है अपने चेहरे पर प्राइमर। प्राइमर इनसाइड का मेरे पास है, ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही कम रेट में मुझे मिला था और काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया मुझे इसे लगाते हुए। थोड़ा सा लेना है और पूरे फेस पे अच्छे तरीके से इसे लगा लेना है, बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है, हल्के हाथ से ही लगाना है। तो मैं ऐसे ही लगाकर इसको छोड़ दूँगी। इसके बाद में फिर मुझे जो है सबसे पहले मुझे आँखों का मेकअप करना है। तो अभी मैं लिपस्टिक लगाने से पहले थोड़ा सा लिप बाम लगा ले रही हूँ, जिससे कि होंठ नरम बने रहें, क्योंकि जो अभी के टाइम पर लिक्विड मैट लिपस्टिक होती हैं ये होठों को ड्राई कर देती हैं, तो ज़रूरी होता है लिप बाम लगाना। तो आँखों का मेकअप करने के लिए मैंने यहाँ पर एक फ्लैट ब्रश लिया है। इसमें मैं कंसीलर लगा के आँखों के नीचे पतली सी लाइन बना दे रही हूँ। आईब्रोज को अच्छे तरीके से सेट करने के लिए ऊपर और नीचे। तो यहाँ पर बस अपने तरीके से सेट करना होता है, जैसे कि आपके आईब्रोज हैं उसी तरीके से सेट करना होता है। और मेरे पास ये छोटी सी आईब्रो पेंसिल है, ये मात्र दस या पंद्रह रुपए में मार्केट से लेकर आती हूँ और ये काफ़ी ज़्यादा चलती है। इसका कलर भी एकदम नेचुरल आता है, तो इसे मैं हमेशा ही यूज करती हूँ। तो इसके बाद में अब हमें इस कंसीलर को अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है। फिर मैं आँखों पर लगा रही हूँ कंसीलर और इसको भी हल्के हाथ से ब्लेंड करना है। बहुत ज़्यादा नहीं रगड़ेंगे, अगर बहुत ज़्यादा ब्लेंड करेंगे तो हमारा जो भी प्रोडक्ट है वो हट जाएगा, तो हल्के हाथ से ही ब्लेंड करना है। दोनों साइड में अच्छे तरीके से लगा के बराबर कर लेना है। फिर मैंने यहाँ पर ये मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया सा छोटा सा पैलेट है, इसमें जो है तीन चीज़ें मिलती हैं, कंटूर और ब्लश, हाइलाइटर। तो यहाँ पर इन तीनों चीज़ों से हम आई मेकअप भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ब्राउन सेट लिया है और ये पास से मैं थोड़ा जूम कर ली हूँ कैमरे को, यानी कैमरा नहीं है मेरा, फ़ोन ही है, फ़ोन से मैं बना रही हूँ वीडियो। तो दोनों साइड में अच्छे से बराबर लगाना है, जिस तरह से हम एक साइड लगाएंगे उसी तरह से मैं दूसरे साइड भी लगाना है। बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, लेकिन बस यही है मेकअप में कि कितना अच्छे तरीके से हम कर सकते हैं, बस वही रहता है। इसके बाद मैंने जो ब्लश है इसको आई शेडो भी लगा सकते हैं, तो मैंने यहाँ इसी ब्लश को ले लिया है और इसको जो है लगा दिए हैं आई शेडो। फिर मैंने यहाँ एक सिल्वर कलर का आई शेडो होता है जो लिक्विड में है, तो इसको मैंने थोड़ा सा लगा के ब्लेंड किया। फिर इसके ऊपर ब्लश थोड़ा सा फिर से लगाया है, तो अभी आप देख सकते हैं बहुत ही शाइनी सा आई मेकअप हो गया है। फिर मैं यहाँ पर आई लाइनर लगा ले रही हूँ। लाइनर लगाने के लिए पहले आप इस तरीके से अगर विंग बनाना चाहते हैं तो विंग के लिए आप पहले कोना पर लाइन बना लें, इसके बाद में फिर आप ऊपर और नीचे साइड में लगाएं। अगर आपको काजल लगाना पसंद है तो आप इस तरीके से करके पहले आईलाइनर से लाइन बना लें, इसके बाद में काजल लगाएंगे, तब आपका काजल फैलेगा नहीं, एकदम बराबर लगा रहेगा। थोड़ा सा मस्कारा भी लगा लिया है और जो, जो मैंने ऊपर आई शेडो लगाया था उसी को थोड़ा सा नीचे साइड भी लगा लेना है। आई मेकअप हमारा हो चुका है। इसके बाद मैं अभी यहाँ पर लगा रही हूँ फाउंडेशन। तो ये फाउंडेशन मैंने बहुत टाइम से यूज कर रही हूँ, काफ़ी टाइम पहले मैंने इसे मंगाया था और इसको लगा के ब्लेंड कर लेना है। ये मेरे स्किन के हिसाब से है, लेकिन अभी आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हाई दिख रहा होगा, बाद में ये अच्छे तरीके से, क्योंकि कहीं पर थोड़ा लाइट ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है, ये होता है हम जब इधर उधर फेस करते हैं इसी के वजह से होता रहता है।
तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये यहाँ पर इसका आ, सही तरीके से दिखा रहा है यहाँ पर। और इसके बाद में मैंने जो है यहाँ थोड़ा सा कंटोर करने के लिए जो हमारे पास ये पफी ब्रश है इसको ही पतला करके हम यहाँ पर कंटोर कर लिए हैं। थोड़ा सा नाक पर भी कर लेना है इस तरीके से। तो फटाफट से ये है मेरा मेकअप करने का तरीका। तो किसी भी शादी पार्टी में मैं ऐसे ही तैयार हो जाती हूँ फटाफट से। बहुत अच्छे तरीके से शायद मुझे नहीं आता, लेकिन जितना है मैं अपने तरीके से करती हूँ। और जब अपने तरीके से मेकअप मेकअप को करेंगे तब सभी लोग बोलेंगे कि हाँ ये मेकअप अच्छा करती हैं। अगर आप किसी का देख के करेंगे तो आपको भी नहीं समझ में आएगा कैसे उसने किया है और कैसे हम करें। तो आपको ना अपने तरीके से ही करना ज़्यादा सही रहेगा। और इसके बाद में मैं यहाँ पर पलक लगा ले रही हूँ। तो इसको भी आराम से सेट करना है। लगाने के बाद में ऊपर से आईलाइनर लगा लेना है, इससे कि हमारा जो भी आ, पलकों का जो लगाए हैं उसे दिखेगा नहीं कि हमारे यहाँ पलक ऊपर से लगी हुई हैं। फिर अब बारी है लिपस्टिक की। लिपस्टिक आपका जो भी मनपसंद कलर है आप उसे लगा सकती हैं। तो यहाँ पर मैं लगा ली हूँ, मेरा जो भी मनपसंद कलर है इसको मैंने लगा लिया है। और इसके बाद में अभी बिंदी लगाना है। तो पहले मैं मेकअप को सेट कर ले रही हूँ फिक्सर से। इस तरीके से करके मैं मेकअप को सेट कर लूँगी। आँखों पर नहीं डालना है क्योंकि ये जो फिक्सर होता है, मेकअप सेटिंग फिक्सर है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, बहुत ही ज़्यादा स्मेल भी करता है, तो आप इसे आँखों पर ना डालें। ये हमारा मेकअप हो गया है कंप्लीट। अभी हमें बिंदी लगाना है, इसके बाद में हम तैयार होंगे। थोड़ा बहुत बिंदी भी हमने लगा लिया है, रेड कलर की छोटी सी बिंदी लगाई है। तो इस तरीके का हमारा ये फाइनल लुक है। तैयार होने के बाद मैं कैसे लग रही हूँ मैं, आप जो है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये जो मैंने यहाँ पर बाल चोटी का जूड़ा बना लिया है, गजरा कभी नहीं लगाती हूँ इसलिए मेरे पास गजरा नहीं है। और इस तरीके से कुछ जूड़ा बनाकर आप तैयार हो सकती हैं, या फिर आपको खुले बाल रखने हैं उस तरह से भी कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ अपना एक्सपीरियंस, मैं कैसे तैयार होती हूँ, किस तरीके से मैं मेकअप करती हूँ। तो बस ऐसे करके थोड़े बहुत बालों को भी कर्ली कर लेना है।
मन चाहे जैसे आप कर्ली कर सकते हैं, फिर अपना ज्वेलरी पहन लेना है। और चूड़ी भी मेरी पहले ही पहन रखी थी मैंने, और साड़ी मेरी जो है येलो कलर की है। साड़ी के बॉर्डर से मेरा ये चूड़ी मैच करता है, तो इसलिए ये हो गया हमारा लुक कंप्लीट। और हमने छोटी सी यहाँ पर नथ भी पहन ली है। इस समय ये छोटी वाली नथ बहुत ज़्यादा ट्रेंड पे चल रही है। दोस्तों, मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है, आप लोग कमेंट में बताइएगा। कोई भी कमी हो, कोई भी सजेशन हो, आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं कि आगे की वीडियो में किस टाइप की बनाऊं। मैंने यहाँ कोई भी फ़िल्टर का प्रयोग नहीं किया है। आप देख सकते हैं जैसे मैंने सिंपल सा मेकअप किया है उसी तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ। फ़िल्टर बिल्कुल भी नहीं लगाया है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.